Uttar Pradesh के हाथरस में 14 सितंबर को गैंगरेप की शिकार बनी 19 साल की दलित लड़की ने मंगलवार की सुबह दिल्ली में दम तोड़ दिया। उसे बेहतर इलाज के लिए सोमवार की सुबह दिल्ली एम्स में एडमिट किया गया था, लेकिन उसकी जान नहीं बच सकी। इस सनसनीखेज वारदात के बाद से यूपी की योगी सरकार विपक्षी दलों के निशाने पर है। इस वारदात के आरोपियों ने न सिर्फ लड़की के साथ गैंगरेप किया, बल्कि उसके साथ बुरी तरह मारपीट की। पीड़िता वारदात के बारे में किसी को बता न सके, इस मकसद से उसकी जबान काट दी गई, उसकी रीढ़ की हड्डी तक तोड़ दी गई थी। 14 सितंबर को हुई इस वारदात के बाद पीड़िता को अलीगढ़ के जैन मेडिकल कॉलेज में रेफर किया गया था, लेकिन उसकी हालत बिगड़ती जा रही थी। सोमवार को उसे बेहतर इलाज के लिए दिल्ली लाया गया था। इस मामले में हाथरस पुलिस पर ढंग से कार्रवाई नहीं करने का आरोप लग रहा था। हालांकि लड़की के बयान के बाद हाथरस पुलिस को गैंगरेप की धाराओं में चारों मुलजिमों को गिरफ्तार करना पड़ा। इस मौत के बाद Congress महासचिव और यूपी की प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा ने ट्वीट किया कि हाथरस में हैवानियत झेलने वाली दलित बच्ची ने सफदरजंग अस्पताल में दम तोड़ दिया। दो हफ्ते तक वो अस्पतालों में जिंदगी और मौत से जूझती रही। हाथरस, शाहजहांपुर और गोरखपुर में एक के बाद एक rape की घटनाओं ने राज्य को हिला दिया है। priyanka gandhi ने यह भी कहा कि यूपी में कानून व्यवस्था हद से ज्यादा बिगड़ चुकी है। महिलाओं की सुरक्षा का नामो निशान नहीं है। अपराधी खुलेआम अपराध कर रहे हैं। यूपी की पूर्व सीएम और बहुजन समाज पार्टी की अध्यक्ष मायावती ने कहा कि हाथरस में गैंगरेप के बाद दलित पीड़िता की आज हुई मौत की खबर अति दुखद। सरकार पीड़ित परिवार की हर संभव सहायता करे व फास्ट ट्रैक कोर्ट में मुकदमा चलाकर अपराधियों को जल्द सजा सुनिश्चित करे, बीएसपी की ये मांग। ये दलित लड़की 14 सितंबर को अपनी मां के साथ खेत में घास काटने गई थी। तभी लड़की को अकेला पाकर सवर्ण जाति के आरोपी उसे उसके दुपट्टे से खींचकर खेतों में ले गए और उसके साथ गैंगरेप किया। जब लड़की ने चिल्लाने की कोशिश की तो पहले उसकी जीभ काट दी और फिर उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी। एनसीआरबी के आंकड़े बताते हैं कि संगीन अपराध के मामले में uttar pradesh की हालत सुधर नहीं रही है। हालिया महीनों में बलात्कार और गैंगरेप के तमाम मामलों ने योगी सरकार के दावों की पोल खोल दी है। Bureau report, Go News.